Assalamu alaikum Montessori class. How are you all? Hope you all are fine. This is Miss Rama, your teacher. Montessori class आज हम अपने सिलेबस से ओरल पढ़ेंगे ओके तो जल्दी से ये वाला सिलेबस निकाल लीजिए। आज हम क्या पढ़ेंगे? इंग्लिश ओरल पढ़ेंगे इंग्लिश कॉन्वर्सेशन तो जल्दी से ये वाला ओरल निकाल लीजिए और पेज नंबर थ्री खोल लीजिए। जल्दी से पेज नंबर थ्री खोलें और हम अपना ओरल स्टार्ट करते हैं, ठीक है? क्वेश्चन नंबर वन क्या है? What is your name आपका नाम क्या है? तो आप मुझे अपना नाम बताएंगे। आप कैसे बोलेंगे? My name is, आपका जो नाम होगा वो बोलेंगे। जैसे मेरा नाम रामा है तो मैं क्या कहूँगी? My name is Rama. Question number two, what is your father name? आप क्या कहेंगे? My father name is dash. जो भी आपके फादर का नाम है आप अपने फादर का नाम बताएंगे, ठीक है। What is your mother name? आप फिर क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है? आपकी मदर का क्या नाम है? तो आप कैसे बोलेंगे? आप बोलेंगे my mother name is dash. जो भी आपकी मदर का नाम हो आप वो डैश में लिखेंगे, मतलब बोलेंगे, ठीक है। Question number four, how are you? जब भी आपसे पूछेगा कोई how are you, आप कैसे हैं, तो आप क्या कहेंगे? I am fine thank you. आप क्या कहेंगे? मैं ठीक हूँ thank you, मैं ठीक हूँ शुक्रिया, ठीक है। इसकी उर्दू ट्रांसलेशन ये होगी। जब भी कोई आपसे पूछेगा how are you, तो आप क्या कहेंगे? I am fine thank you. Question number five, how many siblings do you have? I have dash sisters and dash brother. मतलब अ, मेरे पास कोई सिस्टर नहीं है तो मैं सिस्टर तो नहीं लिखूंगी, मेरे पास ब्रदर हैं, टू ब्रदर्स। तो जिस तरह से आपके पास होंगे तो आप इस तरह से लिखेंगे, बोलेंगे। जैसे I have one sister and one brother, तो आपके पास कितने ब्रदर्स हैं, कितने सिस्टर्स हैं, आप उसको उस हिसाब से बोलेंगे, ठीक है। Question number six, where do you live in Karachi? आप कहाँ रहते हैं कराची में? तो आप क्या कहेंगे? I live in dash. आप जहाँ पे भी रहते हैं आप उसका नाम लिखेंगे, ठीक है। Question number seven, what is your school name? आपका स्कूल का नेम क्या है? तो my school name is Mariam Academy. आप क्या बोलेंगे? My school name is Mariam Academy. Question number eight, in which class do you study? जल्दी से बताएंगे आप कौन सी क्लास में स्टडी करते हैं? I study in Montessori class. I study in class Montessori, ठीक है। आप कौन सी क्लास में स्टडी कर रहे हैं? मॉन्टेसरी में, ठीक है। Question number nine, how many family members do you have? आपके पास कितनी फैमिली मेम्बर्स हैं? आप सबको काउंट करेंगे, अपने सिस्टर्स को काउंट करेंगे, ब्रदर को काउंट करेंगे, मम्मा को काउंट करेंगे, मतलब मदर को, फादर को, सबको काउंट करने के बाद आप बोलेंगे we have dash family members. आपके पास जितने भी फैमिली मेम्बर्स होंगे आप उसको उसमें लिखेंगे। जैसे I have five family members, तो मैं बोलूँगी I have five family members. तो आप क्या बोलेंगे? We have five family members. अगर आपके फाइव फैमिली मेम्बर्स हों, सिक्स हों, सेवन हो, एट हो, आप कुछ भी बोलें, कुछ भी जितने भी हों आप इस तरह से उसको लिखेंगे, ठीक है।
Question number ten, do you have grandparents? आपके पास दादा नाना नानी हैं, ग्रैंड पेरेंट्स हैं? अगर हैं तो आप बोलेंगे येस और अगर नहीं है तो आप बोलेंगे नो। ओके Montessori क्लास, ये टेन क्वेश्चंस आपको याद करने हैं। जब आप आएंगे तो टीचर आपसे सुनेंगी, ठीक है? ओके, अल्लाह हाफिज़, सी you soon.